नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना YouTube channel active Kisan पे। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं गर्मी के मौसम में किस तरह से करें suran ki kheti, जिससे हो सके एक एकड़ में लाखों की कमाई। suran ki kheti के लिए बलुई दोमट मिट्टी जो होती है वो बेहतरीन होती है किसान भाइयों। इसकी रोपाई करने से पहले खेत की अच्छी तरह से जुताई करनी होगी। जब खेत की मिट्टी से नमी हट जाए तो एक बार फिर से रोटावेटर से खेतों की जुताई करनी है। suran की सब्जी खाने में तो बहुत ही टेस्टी होती ही है। दीपावली पर suran की सब्जी खाने की मान्यता है। इस दिन मार्केट में suran की जो मांग होती है वो बढ़ जाती है। हालाँकि ऐसे सालों भर मार्केट में suran बेचा जाता है। इसमें vitamin C, vitamin six, vitamin B one और फॉलिक एसिड और फाइबर पाया जाता है। साथ ही suran में मैग्नीशियम, कैल्शियम, पोटेशियम, आयरन और फास्फोरस का भी भंडार होता है। suran को खाने से शरीर को प्राप्त मात्रा में विटामिन और पोषक तत्व तो मिलते ही हैं। ऐसे suran को बिहार रहित कई राज्यों में ओल के नाम से भी जाना जाता है। अगर किसान भाई suran ki kheti करते हैं तो अच्छी कमाई कर सकते हैं। आप suran ki kheti से अच्छी कमाई ले सकते हैं। पहले लोग घर के पीछे या बेकार पड़ी जमीन पर suran को रोपते थे, जिसे पर्व त्योहारों पर जमीन से निकालकर खाया जाता था। लेकिन अब किसान बड़े स्तर पर suran ki kheti करते हैं। अगर किसान भाई चाहे तो खरीफ सीजन में भी suran ki kheti कर सकते हैं। suran ki kheti के लिए बलुई दोमट मिट्टी बेहतरीन मानी गई है। इसकी रोपाई करने से पहले खेत की अच्छी तरह से जुताई करनी होगी। जब खेत की नमी सूख जाए उसके बाद फिर से एक बार रोटावेटर से खेत की जुताई कर दे। फिर अंतिम जुताई करने से पहले खेत में प्रति हेक्टेयर बारह टन के दर से गोबर की खाद डाल दे। या आप रासायनिक खादों का प्रयोग करना चाहते हैं तो उस समय आप एन पी के पचास के जी का प्रयोग कर सकते हैं एक एकड़ में। और उसके बाद रोटावेटर चलाकर अपने खेतों को समतल कर ले। इसके बाद दो दो फीट की दूरी पर 30 सेंटीमीटर गहरे गड्ढे की खुदाई कर दे। फिर इन गड्ढों में suran यानी कि ओल की जो है रोपाई वो कर दे। अगर suran यानी ओल की बीज का आकार 300 ग्राम से ज़्यादा बड़ा है तो उसे आप काट कर दो अलग अलग टुकड़ों में कर सकते हैं। इस तरह आप एक एकड़ में 4000 suran की बीज को रोप सकते हैं। रोपाई करने के 90 दिन बाद सिंचाई करनी पड़ेगी। suran की खासियत है कि पूरे खरीफ सीजन के दौरान इसे तीन बार सिंचाई करनी पड़ती है। मई महीने के बाद इसकी सिंचाई करने की ज़रूरत नहीं होती है। इस तरह छः महीने बाद suran की फसल यानी कि ओल की फसल वो आपकी तैयार हो जाएगी। एक एकड़ में करीब 200 क्विंटल तक पैदावार मिल सकती है। अब मार्केट में जो suran की यानी कि ओल की रेट है, ओल की जो भाव है वह तीन से चार हज़ार रुपये प्रति क्विंटल है। अगर आप तीन हज़ार रुपये प्रति क्विंटल भी मार्केट में आप बेच सकते हैं ओल को तो एक एकड़ में छः लाख रुपए की कमाई कर सकते हैं।
अब बात कर लेते हैं इसकी जो है टॉप वैरायटी के बारे में। तो सबसे पहले नंबर पे आती है गजेंद्र, दूसरे नंबर पर ए एन फिफ्टीन, तीसरे नंबर पर आती है राजेंद्र। ये तीनों वैरायटी बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन किस्में हैं। आप इन तीनों में से किसी भी वैरायटी का चयन कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप लोग वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ज़रूर कर दें। और फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बस इतना ही।